Good morning friends, KTP classes में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम स्टार्ट करेंगे इंग्लिश के वेरी फर्स्ट चैप्टर जो है सब्जेक्ट वर्ब कंकर्ड, यानी सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट भी इसको कहते हैं। अगर कंकर्ड का मतलब समझे तो कंकर्ड का मतलब होता है पीस और agreement you can say, fine, agreement you can say. Peace means होता है शांति, एग्रीमेंट मीन्स होता है सब्जेक्ट और वर्ब के बीच में एक्चुअली में क्या एग्रीमेंट है, ठीक है। तो यही हमें पढ़ना है कि सब्जेक्ट और वर्ब के बीच में क्या एग्रीमेंट है। चलिए आगे देखते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले ये समझते हैं कि सब्जेक्ट को हम डिफाइन कैसे कर सकते हैं। What is subject, ये भी पता होना बहुत ज़रूरी है। ओके, तो सब्जेक्ट क्या होता है? For whom we are talking about in a sentence that is known as subject. It means एक सेंटेंस में जिस चीज़ के बारे में हम बात कर रहे हैं that is subject. Verb आपको बहुत अच्छे से पता है वर्ब क्या होता है। वर्ब हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि वर्ब क्या है। Verb is what is an action, action word you can say. It means verb क्या है? क्रिया है। वर्ब क्या है? क्रिया है। अब इन दोनों के बीच में जो कंकर्ड है, जिस चीज से हमें एक सेंटेंस में शांति मिले या फिर एक एग्रीमेंट है, आखिर सब्जेक्ट और वर्ब के बीच में क्या एग्रीमेंट है, that is subject verb concord. चलिए स्टार्ट करते हैं कुछ। ओके, सब्जेक्ट वर्ब कंकर्ड। तो first of all I would like to define that subject verb concord को हम डिफाइन कैसे कर सकते हैं। प्रीवियस क्लासेस में भी हम मैंने बताया कि अपने स्किल के हेल्प से अगर हमें किसी भी चीज़ के बारे में नॉलेज हो that what is that, if I am gaining that I can, then I can define that, fine. तो सब्जेक्ट वर्ब कंकर्ड को हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं? What is subject verb concord? अभी हमने क्या बताया, सब्जेक्ट और वर्ब के बीच में जो भी एग्रीमेंट है उसी चीज़ को हम क्या कहते हैं, सब्जेक्ट वर्ब कंकर्ड, फाइन। चलिए समझते हैं डिफाइन कैसे कर सकते हैं। Like in a sentence, in a sentence the relation, the relation और agreement between subject and verb is known as subject verb concord or agreement you can say. Fine, okay. So अब क्या है, चलिए अब क्या है, सब्जेक्ट वर्ब कंकर्ड के बीच में ये कुछ नोट्स है, नोट्स पहले समझते हैं। नोट क्या है, note number one, if a subject is singular then we use we use singular verb with that. Okay, चलिए नोट नंबर टू भी देख लेते हैं एक साथ, फिर समझते हैं। If a subject is plural then we use plural, sorry, plural verb with that. Fine. चलिए क्या कह रहा है, अगर हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर है तो हम क्या करेंगे, सिंगुलर वर्ब को यूज करेंगे। ओके, और अगर हमारा सब्जेक्ट प्लूरल है तो हम क्या करेंगे, प्लूरल वर्ब का यूज करेंगे। That is all about subject verb concord. But, but यहाँ पर हमारा सब्जेक्ट वर्ब कंकर्ड खत्म नहीं होता है, यहाँ पर हमारे लॉट्स ऑफ एक्सेप्शंस है जो स्टार्ट होते हैं। फाइन, तो हम अपने क्लासेस में एक्सेप्शंस को भी दूर करेंगे और रूल्स भी सारा सीखते जाएंगे। चलिए वर्ब से रिलेटेड कुछ कंफ्यूजन है जिसको हम दूर कर देते हैं। देखिए हमारा क्या है, वर्ब कंफ्यूजन, वर्ब कंफ्यूजन।
चलिए इसको क्लियर करते हैं। Okay, subject plus S oblique E S is equal to plural subject and verb plus S E S is equal to singular verb. Yes, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, हम्म, यहाँ ध्यान दीजिएगा, सब्जेक्ट के साथ अगर एस या ई एस ऐड करते हैं तो वो सब्जेक्ट हमारा प्लूरल सब्जेक्ट हो जाता है, बट वर्ब के साथ अगर हम एस या ई एस ऐड करते हैं तो वो हमारा सिंगुलर वर्ब हो जाता है। There is the confusion. Okay, it means verb का जो बेसिक फॉर्म है वो क्या है? प्लूरल फॉर्म है। यानी वर्ब का, वर्ब का, वर्ब का जो बेसिक फॉर्म है वो क्या है? आपका प्लूरल वर्ब है। वर्ब का जो बेसिक फॉर्म है वो क्या है? आपका प्लूरल वर्ब है। क्लियर? हम्म, अच्छे से समझते हैं फिर से। एक नॉर्मल सब्जेक्ट है, फॉर एग्जाम्पल हमारा बॉय। ओके, बॉय क्या है? एक आपका सिंगुलर सब्जेक्ट है। एस एस का मतलब आप समझिएगा सिंगुलर सब्जेक्ट, इसको थोड़ा बड़ा लिख देता हूँ, सिंगुलर सब्जेक्ट है ये। ओके, बॉय क्या है? एक सिंगुलर सब्जेक्ट है, बट अगर हम इसमें बॉय के साथ एस लगा दे तो ये क्या हो जाएगा? हमारा प्लूरल सब्जेक्ट हो जाएगा। क्लियर? ओके, बट अगर प्ले की बात करें तो play is a plural verb. Fine, play is a plural verb, but plays, play में जैसे ही ये एस लग गया तो ये क्या हो गया? ये एक सिंगुलर वर्ब हो गया। ये क्या हो गया? सिंगुलर वर्ब हो गया। फाइन, चलिए, बॉय क्या है, एक सिंगुलर सब्जेक्ट था, कंफ्यूजन यहीं पे है, इसी को दूर करना है सबसे पहले। बॉय क्या है, बॉय हमारा सिंगुलर सब्जेक्ट है, बॉयज हमारा प्लूरल सब्जेक्ट है, फाइन। बट प्ले हमारा क्या है, ये एक प्लूरल वर्ब है, जैसे ही हमने वर्ब में एस लगाया ये हमारा क्या हो गया, सिंगुलर वर्ब हो गया। क्लियर, सिंगुलर वर्ब हो गया। विथ एग्जाम्पल हम इसको समझते हैं, like he play, fine, he play, he plays, he play और ही प्लेज। तो इसमें से सही कौन सा होगा और गलत कौन सा होगा, ठीक है। तो ये हमारा गलत है और ये हमारा सही है। Why? Because he is a singular pronoun, fine, he is a singular pronoun but play is a plural verb, जो कभी नहीं हो सकता है, फाइन। इसी तरह से ही हमारा सिंगुलर प्रोनाउन है और प्लेज हमारा सिंगुलर वर्ब है, then it is okay. Clear? चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए, अब कुछ एग्जाम्पल्स हम सीख लेते हैं जिससे हमें ये पता चले कि <clears throat> exact जो है, वेट, अब हम कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं जिससे हमें पता चले कि कौन सा वर्ब सिंगुलर है, कौन सा वर्ब प्लूरल है, कौन सा सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर है, कौन सा वर्ब हमारा, कौन सा सब्जेक्ट हमारा प्लूरल है। फाइन। देखिए, तो हम सिंगुलर वर्ब और प्लूरल वर्ब के बीच के डिफरेंस को समझ लेते हैं। सिंगुलर वर्ब के अंदर क्या क्या आएगा, like was, is, am, plays, etc. Clear? Plural verb के अंदर क्या क्या आएगा हमारा, are, were, fine, have, play, etc. Fine. यहाँ आप चाहें तो हैज को भी ऐड कर सकते हैं, हैज को भी ऐड कर सकते हैं। देखिए, अब वर्ब का एक कोइंसिडेंस बन रहा है। हमने क्या बताया था, वर्ब verb plus S oblique E S exact क्या होता है? तो ये एक सिंगुलर फॉर्म होता है, ठीक है। ये क्या होता है? सिंगुलर वर्ब होता है, सिंगुलर वर्ब हो जाता है। तो देखिए यहाँ पर भी हमारा सिंगुलर वर्ब में एस, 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 इसमें तो खैर है ही। तो ये भी एक कोइंसिडेंस है जिससे आप याद रख सकते हैं जिस वर्ड के, जिस वर्ब के एंड में एस आएगा वो क्या होगा? हमारा सिंगुलर वर्ब होगा। क्लियर? चलिए अब हम क्या करते हैं, अब हम सिंगुलर सब्जेक्ट और प्लूरल सब्जेक्ट भी देख लेते हैं, एग्जैक्ट ये क्या होता है। फाइन, सिंगुलर सब्जेक्ट हमारा होगा he, she, it, I, you, name, the boy, the girl, etc. Fine, हमारा प्लूरल सब्जेक्ट क्या होगा? We, you, they, the boys, the girls, Sita and Geeta, etc. Fine. अब मेरे हिसाब से आप सिंगुलर सब्जेक्ट और प्लूरल सब्जेक्ट और सिंगुलर वर्ब और प्लूरल वर्ब के बीच में डिफरेंस समझ पा रहे होंगे। चलिए तो अब हम कुछ रूल वाइज देख लेते हैं कि क्या-क्या रूल हमारा बन सकता है, क्रिएट हो सकता है और हमें एग्जैक्ट क्या-क्या पढ़ना है। Fine, rule number 1, write down, like If a sentence starts with singular singular subject or plural subject, then we use singular verb or plural verb with it. Fine. Example, Mohan was always late. Mohan were always late. Fine. तो इसमें से सही कौन है और गलत कौन है ये हमें बताना है। फाइन। सबसे पहले हम समझते हैं एग्जैक्ट रूल नंबर वन हमें क्या कह रहा है। If a sentence starts with singular subject or plural subject, then we use singular verb or plural verb with it. It means अगर एक सेंटेंस सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ स्टार्ट हो रहा है, then we use singular verb with it. और अगर एक सेंटेंस प्लूरल सब्जेक्ट के साथ स्टार्ट हो रहा है, then we use plural verb with it. Fine. चलिए एग्जाम्पल से हम एग्जाम्पल में क्या कह रहा है Mohan. Mohan is a singular subject. Mohan is a singular subject where was is a singular verb but were is a plural verb. So this example is wrong and that is okay, right. ठीक है, ये होगा हमारा एग्जाम्पल।
It means singular subject के साथ हम सिंगुलर वर्ब यूज करेंगे, then हमारा जो एग्जाम्पल है वो सही होगा। सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ अगर हम प्लूरल वर्ब चूज करेंगे तो ये हमारा सेंटेंस गलत हो जाएगा। फाइन, चलिए आगे एक और एग्जाम्पल देखते हैं। ये तो सिंगुलर वर्ब वाला हो गया, एक प्लूरल वर्ब वाला एग्जाम्पल देख लेते हैं। चलिए write down like Sita and Geeta was studying. Fine. Sita and Geeta were studying. चलिए इसमें समझते हैं कौन सा हमारा एग्जाम्पल सही है और कौन सा एग्जाम्पल हमारा गलत है। कौन सा एग्जाम्पल हमारा सही है और कौन सा एग्जाम्पल हमारा गलत है। देखिए, Sita and Geeta is a complete subject, okay, and that is plural subject, that is plural subject, okay, but was is singular verb and were is plural verb, then this one is wrong and this one is correct, okay. It means कहने का मतलब है प्लूरल सब्जेक्ट के साथ हम प्लूरल वर्ब ही यूज करेंगे, ना कि ये सिंगुलर वर्ब यूज करेंगे, ओके। इसमें भी कुछ ऐसा ही था, सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ हम सिंगुलर वर्ब यूज करेंगे, ना कि प्लूरल वर्ब यूज करेंगे, ओके। चलिए, उम्मीद है ये रूल समझ में आया होगा। रूल नंबर टू की ओर बढ़ते हैं हम लोग, ठीक है, रूल नंबर टू की ओर बढ़ते हैं। रूल नंबर टू देखते हैं, okay, write down, I is a singular subject but we use both verb with that. It means sometime singular और sometime plural verb with it. It means कहने का मतलब है आई जो हमारा एक सब्जेक्ट है, I is a singular subject, but we use both verb with that, singular verb and sometimes plural verb. Okay, singular verb और समटाइम्स प्लूरल वर्ब। एग्जाम्पल से हम इसको क्लियर करते हैं, ठीक है। I am a student, I am a student, clear. चलिए देखते हैं, कह रहा है I is a singular subject but we use both verb with that, sometimes singular और sometime plural verb with that. It means कहने का मतलब है आई जो है हमारा, हमारा सिंगुलर सब्जेक्ट है, but that is exceptional case. Okay, rules में हमें एक्सेप्शनल केस ही पढ़ना है। आई क्या है, हमारा सिंगुलर सब्जेक्ट है, बट उसके साथ हम कभी-कभी सिंगुलर वर्ब भी यूज कर सकते हैं और प्लूरल वर्ब भी यूज कर सकते हैं। Fine. For example, I was a teacher, I was a teacher. आपको बताना है कौन सा सेंटेंस सही है और कौन सा सेंटेंस गलत है, ठीक है। आपको ये बताना है कौन सा सेंटेंस सही है और कौन सा सेंटेंस गलत है। I have a cycle, I write a letter. देखिए ध्यान देने वाली बात यहाँ पर यह है, I everywhere a singular subject. I क्या है, सारी, सारे जगह क्या है, सिंगुलर सब्जेक्ट है, बट यहाँ पर एम हमारा क्या है, एक सिंगुलर वर्ब है, वॉज हमारा क्या है, एक सिंगुलर वर्ब है, हैव हमारा क्या है, हैव हमारा क्या है, एक प्लूरल वर्ब है, राइट हमारा क्या है, एक प्लूरल वर्ब है, बट ये सारे के सारे सही हैं। Okay, that's what I want to say you. Okay, बस यही मैं बताना चाह रहा हूँ कि आई के साथ मैं सिंगुलर।